नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल पर एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप कोई मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस कर रहे हो या आपका किसी होलसेल का काम हो या आप कोई रिटेल का काम कर रहे हो, चाहे आपके पास कोई डीलर डिस्ट्रीब्यूटर से काम हो, तो उसमें आपको क्या करना होता है कि जो अपना रिकॉर्ड होता है उसको मेंटेन करने के लिए आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिसका यूज करके आप आसानी से अपने रिकॉर्ड को मेंटेन कर सकते हो। आपके पास कितना स्टॉक बचा हुआ है, आपने कितना महीने में प्रॉफिट कमाया, आपका महीने का कितना खर्चा हुआ, आपने जो है अपने कस्टमर को कितने का सामान सेल किया, आपको कितना नेट प्रॉफिट हुआ, ये सारा कुछ डाटा आप जो है एक ही क्लिक में पा सकते हो इस सॉफ्टवेयर की मदद से, जिसका नाम है My BillBook. दोस्तों, My BillBook app को यूज करना इतना ईजी टू यूज है कि इसे कोई भी बच्चा आसानी से यूज कर सकता है। अगर आप थोड़े भी पढ़े लिखे हो, चाहे कक्षा पाँच पास हो या कक्षा आठ पास हो, तब भी आप जो है इसे आसानी से यूज कर सकते हो। और इसे मोबाइल पर भी नहीं, आप इसे डेस्कटॉप वर्जन भी यूज कर सकते हो। अपने मोबाइल के अलावा आप इसे अपने डेस्कटॉप या अपने लैपटॉप में इसे इंस्टॉल करके आसानी से जो है आप इसको यूज कर सकते हो और अपने कस्टमर को Invoice क्रिएट कर सकते हो, अपना जो है जीएसटी बिल बना सकते हो। तो बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही लाजवाब एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन को कैसे यूज करना है, चलिए मैं आपको अपने Android मोबाइल पर ले चलता हूं और आपको दिखाता हूं किस तरीके से आप जो है अपने कस्टमर का Invoice बना सकते हैं और इसमें किस तरीके से आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है My BillBook. जैसे ही आप यहाँ पर My BillBook टाइप करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो वन मिलियन प्लस डाउनलोड है इसके और इसकी जो रेटिंग है वो काफ़ी अच्छी है, 4.5 की रेटिंग है। तो चलिए हम सबसे पहले अपने मोबाइल में इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये एप्लीकेशन मोबाइल में इंस्टॉल हो चुका है। अब हम यहाँ पर इसे ओपन करेंगे। जैसे ही ओपन करेंगे हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको लैंग्वेज का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ English. इसके बाद में आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। इसके बाद में आपको यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, उस वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालना है। यहाँ से आपको वेरीफाई करना है। उसके बाद में दोस्तों, अगर आपके बिज़नेस का जीएसटी नंबर है तो आपको एस करना है। अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो आपको नो करना है। तो मैं नो कर देता हूँ। इसके बाद में नीचे आपको यहाँ पर सेलेक्ट इंडस्ट्री टाइप पर जो है क्लिक करना है। जो भी आपका बिज़नेस है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर स्टेशनरी सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद में यहाँ पर मैं डन कर देता हूँ।
अब दोस्तों यहाँ पर जो है आपको नीचे कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद में यहाँ पर ये जो है पूछ रहा है कि आप जो पेमेंट रिमाइंडर्स का व्हाट्सएप अलर्ट भी सेंड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर यस कर देना है। इसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पर select type of business select कर सकते हो। जैसे आप रिटेलर हो तो retailer, wholesaler, distributor, manufacture, service, जो भी आपका है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ पर डेमो के तौर पर आपको मैं रिटेलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद में यहाँ पर नीचे how do you make bills, तो यहाँ पर आपको bill book, pen and paper select कर लेना है। इसके बाद में नीचे आपको क्रिएट फर्स्ट Invoice पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ परमिशंस अलाउ करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी पार्टी का नेम लिखना है। तो चलिए मैं अपनी पार्टी का नाम लिख देता हूँ, जैसे राजेश। मैंने अपनी पार्टी का नाम यहाँ पर राजेश कर दिया। इसके बाद मैं ऐड कर देता हूँ इसे और उसके बाद में यहाँ पर मैं जो है इनका मोबाइल नंबर अगर डालना है तो मोबाइल नंबर वगैरह डाल करके उसके बाद में हम यहाँ पर सेव पार्टी कर देंगे। अब दोस्तों थोड़ा सा मैं यहाँ पर डैशबोर्ड के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे रिसीव पेमेंट का जो आप पेमेंट वगैरह रिसीव करोगे करोगे वो यहाँ से आप ऐड कर सकते हो। परचेज का ऑप्शन दिया गया है, रिपोर्ट का ऑप्शन दिया गया है। मोर पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर payment out, quotation, sales return, purchase return और एक्सपेंस, ये सारे ऑप्शन आपको दिए गए हैं। जो भी आपके खर्चे होते हैं वो आप यहाँ पर जो है एक्सपेंस पर क्लिक करके और उसके बाद में आप यहाँ से जो है ऐड कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों आप सेव कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको पार्टी हो गया, आपका जो पार्टी है वो पार्टी हो गया हमारा राजेश। आइटम यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो आइटम्स पर आप जो है यहाँ पर जो भी आपके शॉप के अंदर आइटम्स है वो क्रिएट न्यू आइटम पर क्लिक करके आप जो है यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर दिया गया है और यहाँ पर बहुत सारे वीडियोज़ दिए गए हैं। अगर व्यू ऑल पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक बार बहुत सारे वीडियोज़ दिख जाएंगे। जो भी समस्या आपके सामने आती है वो आप यहाँ पर वीडियो देख करके और उसे सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको मोर का ऑप्शन दिया गया है, तो मोर के ऑप्शन पर आप जब जाओगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। online store का, bulk upload items, UPI payment link. अगर आप UPI के थ्रू पेमेंट वगैरह लेना चाहते हैं तो आप जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर वीडियो दिया गया है, आप वीडियो देख करके जो है आप यहाँ पर इसको सेव कर सकते हैं। उसके बाद में नीचे आप आओगे तो यहाँ पर आप मैनेज स्टाफ का ऑप्शन दिया गया है, आप मैनेज कर सकते हो अपने स्टाफ को। उसके बाद में यहाँ पर आप जो है अपनी जो Invoice सेटिंग है वो आप जो है कस्टमाइज़ कर सकते हो Invoice को अपने। इसके बाद में प्रोफाइल सेटिंग में जब जाओगे तो यहाँ पर आप बिजनेस डिटेल्स को ऐड कर सकते हो। ऐप सेटिंग में आप जो है अपने लैंग्वेज को चेंज कर सकते हो। इसके बाद में आप नीचे और आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बिजनेस कार्ड का, तो यहाँ पर आप डिजिटल बिजनेस कार्ड क्रिएट कर सकते हो। ग्रीटिंग्स में आप जो है आपका जो फेस्टिवल या जो कोई फंक्शन है अगर उस पर जो है आप कोई ग्रीटिंग कार्ड देना चाहते हो तो उसको आप कस्टमाइज़ करके और ग्रीटिंग कार्ड आप क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको दिख जाते हैं। अब मैं यहाँ पर आइटम पर क्लिक करूँगा और उसके बाद में यहाँ पर मैं जो हमारी शॉप के अंदर आइटम होंगे वो हम यहाँ पर जो है क्रिएट करेंगे। तो चलिए हम क्रिएट न्यू आइटम पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर हम जो है आइटम का नाम लिखेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं जैसे नोटबुक।
यहाँ पर हमने नोटबुक लिख दिया। अब इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम उसकी जो सेल प्राइस है वो हम यहाँ पर लिखेंगे, तो हम यहाँ पर सेल प्राइस एट्टी रुपीज़ लिख देते हैं। उसके बाद में परचेज प्राइस हमारा सिक्सटी रुपीज़ था तो हम इसको यहाँ पर लिख देते हैं। और जब स्टॉक पर आप जाओगे तो स्टॉक पे जैसे यहाँ पर आपके पास सौ स्टॉक है तो सौ ये स्टॉक आप लिख सकते हो। अगर मान लो कि आप चाहते हो कि हमारे पास दस स्टॉक रह जाए, जैसे ही दस नोटबुक हमारे पास रह जाए तो हमारे पास वार्निंग आ जाए, तो यहाँ पर आप इसे ऑन करोगे जैसे ही, तो यहाँ पर आप यहाँ पर लिख सकते हो दस। अब जब जैसे ही आपके पास दस का नोटबुक रह जाएगा तो ये आपको अलर्ट भेज देगा, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और इसके बाद में आप यहाँ से इसे सेव कर सकते हो। तो चलिए मैंने सेव कर दिया। अब जो भी हम यहाँ पर दो चार आइटम और जो है यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, उसके बाद में आगे आपको बताते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ आइटम्स ऐड कर रखे हैं। अब जैसे मेरा जो पार्टी है वो है राजेश। अब राजेश का मुझे Invoice बनाना है तो यहाँ पर राजेश पर हम क्लिक करेंगे, नीचे यहाँ पर बिल Invoice पर हम क्लिक करेंगे और इसके बाद में यहाँ पर हम ऐड आइटम्स पर क्लिक करेंगे। जैसे हम ऐड आइटम्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो जो ये सामान लेंगे वो हम यहाँ से ऐड करेंगे। जैसे मान लो कि यहाँ पर इन्होंने जो है एक बुक हमसे ली तो एक बुक ये हो गया। इसके बाद में इन्होंने नोटबुक लिया दो, तो दो हो गया। इसके बाद में इन्होंने पेन लिया हमसे जो है तीन, उसके बाद में यहाँ पर पेंसिल इन्होंने लिया पाँच, ठीक है ना। अब ये सारा कुछ हो गया हमारा। तो यहाँ पर हम फिनिश बिल पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इनका जो पूरा Invoice वगैरह होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। अभी आप देख रहे हो ये क्रिएट हो रहा है। दोस्तों कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो Invoice है वो आ जाएगा। यहाँ पर आप जो है इसे शेयर कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो और उसके बाद में ऊपर में आप जो है इसे एडिट भी कर सकते हो। तो आप कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, जो इनका कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होगा वो आप यहाँ पर जो है टर्म्स एंड कंडीशंस आप लिख सकते हो कि भाई हमारा जो सामान है वो बिका हुआ वापस नहीं होगा, ये आप जो है यहाँ पर लिख सकते हो। या इसके अलावा आप जो है यहाँ पर जो लोगो है वो आप लोगो अपने बिजनेस का यहाँ पर लगा सकते हो, ठीक है ना। तो ये सारा कुछ जो है आप यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद में आप यहाँ पर डन कर सकते हो। अब यहाँ पर आपको अपने बिजनेस का नाम लिखना है, जैसे हमारे बिजनेस का नाम है आर के स्टेशनरी। अब इसके बाद में यहाँ पर अपना हमें नाम लिख देना है तो हम अपना नाम लिख देंगे यहाँ पर अमित। जीएसटी नंबर अगर है तो जीएसटी नंबर लिखेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना एड्रेस वगैरह लिखना है। उसके बाद में आपको स्टेट लिखना है और यहाँ पर आपको सेव कर देना है। इसके बाद में आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर दिखेगा। लोगो वगैरह आप सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से आप जो है अपना आ, कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पर हम डन कर देंगे। दोस्तों डन करने के बाद में आप देख सकते हो जो आपका Invoice है वो कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर आपको जो पेमेंट लेने का मोड है वो आपको कैश, चेक, online किसी भी माध्यम से पेमेंट आप लेना चाहते हो तो आप उस तरीके से आप पेमेंट यहाँ पर रिसीव कर सकते हो।
तो काफ़ी शानदार एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कीजिए। तो फ्रेंड्स, इसे यूज करना काफ़ी आसान है। इसे आप चाहो तो अपने मोबाइल पर यूज कर सकते हो या आप चाहो तो डेस्कटॉप वर्जन पर भी आप इसे कनेक्ट करके और यूज कर सकते हो। बहुत ही सिंपल तरीका है, बिलिंग सॉफ्टवेयर बहुत ही बेस्ट बिलिंग सॉफ्टवेयर है। आप अगर इसको यूज करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके आप जो है इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हो और अपने कस्टमर का बिल और Invoice क्रिएट कर सकते हो बहुत ही आसानी से।
तो दोस्तों, मैंने आपको इस एप्लीकेशन को किस तरीके से यूज करना है सब कुछ इस वीडियो के अंदर आपको मैंने बता दिया है। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई समस्या आ रही है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और दोस्तों, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो उस लिंक पर आप डायरेक्ट क्लिक करके इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर सकते हो और अपने बिजनेस को आप और ऊंचाइयों तक ले जा सकते हो। तो दोस्तों, इसी उम्मीद के साथ मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।